पिताजी, हमने टोलोलिंग की लड़ाई जीत ली और कई दुश्मनों के हथियार और गोला बारूद पर कब्जा कर लिया है, लेकिन मैंने अपने बहुत से सहयोगियों को खो दिया है। मैं फिर से अपने परिवार में लौटना चाहता हूँ, लेकिन अगर मैं लौट ना पाया तो मेरे लिए शोक मत करना, क्योंकि मैंने पहले ही अपने मातृभूमि के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ देने का फैसला कर लिया है। यही खत लिखा था वीर योद्धा Captain Neikezhakou Kenguruse ने अपने पिता को। Captain नागालैंड के एक छोटे से गांव ननीमा से थे। उनका जन्म 15 जुलाई 1974 में हुआ था। अपनी स्कूली शिक्षा उन्होंने सेंट जेवियर से कंप्लीट की और स्नातक की पढ़ाई उन्होंने कोहिमा साइंस कॉलेज से किया। बतौर एक सरकारी स्कूल में शिक्षक के काम करते थे। साल उन्नीस सौ अठानवे बारह दिसंबर Captain की नियुक्ति भारतीय सेना के सेवा कोर में हुआ था। अपने पहले कार्य के रूप में उन्हें जम्मू कश्मीर में तैनात किया गया। उनके परिवार और चाहने वाले उन्हें नीबू के नाम से पुकारते थे और सेना में उन्हें नीमू साहब के नाम से जाना जाता था। साल 1999 कारगिल युद्ध शुरू हो चुका था। Captain बतौर जूनियर कमांडर थे राजपूताना राइफल्स बटालियन के। अपनी दृढ़ संकल्प और कौशल के लिए उन्हें अपनी बटालियन के घातक प्लाटून का प्रमुख कमांडर बनाया गया था। केवल सबसे शारीरिक रूप से स्वस्थ और प्रेरित सैनिक इस खूंखार प्लाटून के हिस्सा बनाए जाते थे। 28 जून 1999 के रात को Captain के घातक प्लाटून को एक रणनीतिक मशीन गन पोस्ट को ध्वस्त करने की जिम्मेदारी दी गई थी, जो एक चट्टान पर दुश्मनों द्वारा आयोजित किया गया था। इस स्थिति से भारी गोलाबारी देने के कारण बटालियन को आगे बढ़ने में बहुत ही मुश्किल का सामना करना पड़ रहा था। सौंपा गया कार्य बेहद चुनौतीपूर्ण था, क्योंकि हर तरफ से दुश्मन की गोलाबारी हो रही थी। Captain Kenguruse ने चुनौती ली और अपने सैनिकों के साथ कार्य में जुट गए। लगभग सात पाकिस्तानी बंकर उनके सामने खड़े हो गए और भारी गोलाबारियों का सामना करना पड़ा जब वो चढ़ाई कर रहे थे। जब वो पहली बंकर के पास आए, उन पर ग्रेनेड फेंका गया, जिससे Captain गंभीर रूप से घायल हो गए, लेकिन उन्होंने अपने लोगों को हमले के साथ के लिए जाने का आग्रह किया।
जैसे ही कमांडो टीम चट्टान का जायजा ले रही थी, तब तीव्र मोटर और गोलीबारियों से उन पर हमला किया गया, जिससे भारी दुर्घटना हुई। हालांकि Captain Kenguruse ने मोर्चे से आगे बढ़कर रॉकेट लॉन्चर का उपयोग कर पहला बंकर को हटा दिया। केवल 25 साल की उम्र में Captain शहीद हुए। Captain Kenguruse को उनकी साहस, अदम्य भावना और सर्वोच्च बलिदान के लिए देश का दूसरा सर्वोच्च वीरता पुरस्कार मरणोपरांत महावीर चक्र से सम्मानित किया गया। Captain Kenguruse सेना सेवा कोर के महावीर चक्र के पहले और एकमात्र प्राप्तकर्ता बने। जय हिंद।